गुड़ सेहत के लिए काफी फायदेमंद साबित होता है। आयुर्वेद में भी गुड़ के कई फायदों के बारे में बताया गया है। गुड़ का इस्तेमाल औषधि के तौर पर भी किया जाता है। ऐसे में ज्योतिष शास्त्र के अनुसार भी गुड़ काफी फायदेमंद माना जाता है। जी हां दोस्तों, गुड़ को सूर्य का कारक माना जाता है। ऐसे में आज हम आपको गुड़ से जुड़े कुछ ऐसे उपायों के बारे में बताने जा रहे हैं जो आपकी परेशानियों को कम कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं और साथ ही ये भी जानेंगे कि गुड़ का सेवन सर्दी में आपको करना चाहिए या नहीं। सूर्य दोष दूर करने के लिए बहते हुए पानी में गुड़ की एक डली बहाने से सूर्य दोष दूर होता है। इसके साथ ही आठ सौ ग्राम गेहूं व आठ सौ ग्राम गुड़ रवि, रविवार से आठ दिन तक मंदिर में भेंट करने से सूर्य से संबंधित दोष दूर होते हैं। अगर लंबे समय से आपका कोई कार्य रुका हुआ है तो उसे जल्द से जल्द करने के लिए देशी गुड़ घर में रखें और समय समय पर उसे थोड़ा थोड़ा खाते रहें। ऐसा करने से सूर्य से संबंधित शुभ लाभ मिलने लगेंगे। इंटरव्यू देने जाते समय या घर से बाहर नौकरी की तलाश में निकलते समय रास्ते में किसी गाय को आटा और गुड़ खिलाकर जाएं तो सफलता मिलेगी। अगर आप चाहते हैं कि आप पर हनुमान जी की कृपा बनी रहे तो इसके लिए आप हनुमान जी को गुड़ और चने का प्रसाद चढ़ाते हैं तो इससे कृपा बनी रहती है। अगर किसी व्यक्ति की कुंडली में सूर्य कमजोर है तो उसे गुड़ खाकर अपने कार्य की शुरुआत करनी चाहिए। तो चलिए दोस्तों, अब आपको बताते हैं सर्दी में गुड़ का सेवन सही होता है या नहीं। गुड़ की काफी गर्म होती है, ऐसे में इसका बहुत अधिक सेवन करने से शरीर में गर्मी बढ़ सकती है, जिससे नाक से खून आ सकता है। इसीलिए गुड़ खाएं, लेकिन कम मात्रा में ही खाया जाए तो बेहतर होता है। जो लोग डाइटिंग करते हैं उन्हें गुड़ के अत्यधिक सेवन से बचना चाहिए। गुड़ में कैलोरी की मात्रा काफी अधिक पाई जाती है, जिससे आपका वजन बढ़ सकता है। दोस्तों, आपको बता दें कि गुड़ के सेवन करने से ब्लड शुगर का स्तर भी बढ़ सकता है, क्योंकि दस ग्राम गुड़ में करीब नौ दशमलव सात ग्राम शुगर होता है। अगर आपको ब्लड शुगर की समस्या है तो इसे दूर ही रहें। फ्रेश गुड़ खाने से बदहजमी और पेट खराब की समस्या होने लगती है। इसलिए मार्केट से जब भी गुड़ खरीदें तो जांच कर लें कि गुड़ फ्रेश है या फिर कुछ समय पुराना। अगर आपको पहले से ही शरीर में सूजन है तो गुड़ का सेवन बिल्कुल ना करें। गुड़ में सुक्रोज काफी अधिक होता है, जो आपके सूजन को और अधिक बढ़ा सकता है। Kundli tv डेस्क से लता शर्मा की रिपोर्ट।
इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।